मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel path finder classes Chhapra में। जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि हमारे वीडियोस के अपडेट्स आपको समय समय पर मिलते रहें। यह आपका Part-1 वीडियो है इस चैप्टर का। Part-1 वीडियो में आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं बीजीय सर्वसमिकाएँ यानी कि Algebraic Identities क्या होता है। ठीक है, तो चलिए पहले इसका परिभाषा समझ लेते हैं कि बीजीय सर्वसमिकाएँ होती क्या है। वह बीजीय समीकरण, वह बीजीय समीकरण जो चरों के सभी मानों के लिए, चर मतलब समझते हैं ना, जो एक्स वाई जेड ये जो भी लिखते हैं, चर के सभी मानों के लिए सत्य हो, अर्थात चरों के सभी मानों को संतुष्ट हो, बीजीय सर्वसमिकाएँ कहलाती हैं। ठीक है, बीजीय आइडेंटिटी कहलाती है, Algebraic Identities कहलाती है। तो Algebraic Identities क्या होगा कि वो चर के सभी मानों के लिए संतुष्ट करता होगा। जैसे हम लोग कुछ देख लेते हैं, जैसे मान लीजिए पहला हम आइडेंटिटी देखते हैं ए प्लस बी का स्क्वायर, ए प्लस बी का स्क्वायर, तो इसका एक फॉर्मूला होता है A square plus two A B plus B square. तो ये एक तरह का बीजीय सर्वसमिका है, है ना, Algebraic Identities है। ये किसी भी मान के लिए संतुष्ट होगा। ये कैसे आया है चलिए इसको देख लेते हैं। ये देखिए कैसे आता है, जैसे इसका एल एच एस लिए, एल एच एस, यहाँ देखिए इसको तोड़िए, स्क्वायर है तो इसको आप ए प्लस बी और ए प्लस बी इस तरह से लिख सकते हैं ना। L H S, L H S आपका यही ना है, ए प्लस बी का स्क्वायर, इसी को हम दो बार लिख दिए। अब देखिए इसमें इंटू किया जाता है, ए को पहले लेंगे, इसके साथ इन दोनों को, ठीक, फिर ये साइन जो होगा उसके साथ इसको लाएंगे, यहाँ पे लिखेंगे और फिर इन दोनों को, और इसमें गुना करेंगे। देखिए गुना करते हैं तो ए स्क्वायर, फिर इसमें इससे करेंगे तो ए बी, फिर इसमें करेंगे तो ए बी, और यहाँ बी और बी क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर हो जाएगा। तो ये ए बी ए बी हो जाएगा ना, टू ए बी ये वाला। चलिए तो हो जाएगा A square plus two A B plus B square. यहाँ से ये आपका साबित हो गया। तो पहला आइडेंटिटी ये है, इसको आप याद रखेंगे, ठीक है। उसी तरह दूसरा आपका हो जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो इसका हो जाएगा A square minus two A B plus B square. इसको भी साबित करने के लिए आप इसका एल एच एस लेंगे, एल एच एस लेकर ए माइनस बी और ए माइनस बी ऐसे लिख सकते हैं और इंटू करेंगे जैसे आपको अभी बताए थे। तो ए के साथ इन दोनों को लिखेंगे, ठीक है, और फिर ये माइनस बी लेंगे, इसके साथ इन दोनों को लिखेंगे, लिख दिए। चलिए ये गुना किए A square minus A B, यहाँ भी इंटू किए माइनस ए बी, और ये देखिए माइनस बी में माइनस बी से होगा तो प्लस बी स्क्वायर हो जाएगा, A square minus two A B हो जाएगा ना, ए बी ए बी और प्लस का बी स्क्वायर, ठीक है। तो ये देखिए ये साबित हो गया ना यहाँ से। चलिए L H S R H S के बराबर आ गया। उसी तरह आप तीसरा आइडेंटिटी ले सकते हैं, A square minus B square बराबर होता है ए प्लस बी और a minus b, a plus b और ए माइनस बी, ठीक है। तो ये तीसरा आइडेंटिटी हो गया। इसको साबित करने के लिए इसमें आपको आर एच एस लेना होगा, ठीक। आर एच एस को लेंगे ए प्लस बी और ए माइनस बी, यही ना है। चलिए आर एच एस से एल एच एस लाएंगे इसमें, चलिए इससे इंटू करेंगे ए के साथ ए माइनस बी को, फिर प्लस बी के साथ ए माइनस बी को, ठीक है ना। एक बार इसके साथ इन दोनों को, एक बार इसके साथ इन दोनों को, ठीक। चलिए इंटू करना है तो ये आ जाएगा a square minus a b, फिर यहाँ इंटू करिए a b minus b square. देखिए ए बी और ए बी कट जाएगा ना, प्लस माइनस का है तो आ गया ना a square minus b square. तो ऐसे और भी आइडेंटिटी है, सबको बता देते हैं। चौथा आप लिख लीजिएगा इसमें ये ए एक्स प्लस ए और एक्स प्लस बी, तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा x square plus a plus b into x plus a b, ठीक है। तो इसको कैसे साबित करेंगे, तो इसमें भी एल एच एस लेंगे आप, L H S x plus a और एक्स प्लस बी, ठीक है, इंटू करेंगे। कैसे इंटू करेंगे, तो एक्स को लेंगे इसके साथ इन दोनों को, एक्स प्लस बी को, फिर प्लस ए लेंगे और फिर एक्स प्लस बी को, इसमें इंटू करिए, इसमें से इंटू करिएगा एक्स स्क्वायर, इसमें इंटू करिएगा, यहाँ से आपका आ जाएगा एक्स बी या बी बी एक्स भी लिख सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बी को हम पहले लिख देते हैं, ठीक। फिर इसमें करेंगे तो ए एक्स और इसमें ए में बी से ए बी, ठीक है। चलिए एक्स स्क्वायर, यहाँ देखिए ए एक्स लिखिए बी एक्स लिखिए, इधर उधर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसमें से एक्स कॉमन कर ली तो इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं ए प्लस बी और बाहर निकल गया है एक्स, ठीक है, यही ना लाना था आर एच एस में, आ गया ना, ठीक है। उसी तरह यहाँ माइनस वाला भी आइडेंटिटी आप यूज कर सकते हैं, एक्स माइनस ए और एक्स माइनस बी, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, तो उसका भी उसी तरह हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है। आ, फिर उसके बाद अगर इसमें इंटू करके भी लिख सकते हैं डायरेक्ट, और फॉर्मूला भी इसका हो जाएगा माइनस, यहाँ माइनस आ जाएगा, minus a plus b into x plus a b, ठीक है। चलिए इसको साबित करके देखते हैं। L H S, L H S लेंगे एक्स माइनस ए और एक्स माइनस बी। चलिए इसमें एक टर्म एक्स के साथ लिखेंगे एक्स माइनस बी को, फिर माइनस ए के साथ लिखेंगे एक्स माइनस बी को, यहाँ इंटू करेंगे x square minus b x minus a x और minus minus plus a b, ठीक है। अब चलिए इसके बाद आपका हो जाएगा एक्स स्क्वायर, इन दोनों में से माइनस बी कॉमन कर लीजिए, तो यहाँ बी प्लस ए या ए प्लस बी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाहर एक्स भी निकाल दीजिए और प्लस में ए बी, यही ना लाना था आपको, ए प्लस बी लिखिए या बी प्लस ए लिखिए, एक ही बात है।
छठा आपका हो जाएगा छः number A square plus B square का, इसका होता है ए प्लस बी का whole square minus two A B, ठीक है। या एक और फॉर्मूला इसका हो जाता है ए माइनस बी का whole square plus two A B. देखिए ये एक्चुअल में है क्या, ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता था ना, ए प्लस बी का होल स्क्वायर आप लिखते थे A square plus B square plus two A B या A square plus two A B plus B square, ऐसे लिखते थे ना। तो बस इसी को हम लोग क्या किए, इधर भेज दिए हैं। देखिए इस फॉर्मूला में, तो A square plus B square बराबर हो गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर और ये इधर आके माइनस टू ए बी, वही हो रहा है। इसको भी साबित करने के लिए आप ले सकते हैं आर एच एस, ठीक है, आर एच एस से भी इसको साबित कर सकते हैं या इसी फॉर्मूले को लिख के इसको बस इधर ला दीजिए, हो जाएगा, ठीक है ना। तो हम लोग चलिए आर एच एस से ही साबित करके दिखा देते हैं। ए प्लस बी का whole square minus two A B, आप सीधे इसका फॉर्मूला रख दीजिए A square plus two A B plus B square और यहाँ माइनस टू ए बी है, तो ये तो कट जाएगा ना, तो आ गया ना आपका A square plus B square. उसी तरह इसको भी लेके ये चीज़ ला सकते हैं, ठीक है, आप उसको कर सकते हैं। अगला आप ले सकते हैं सात नंबर आइडेंटिटी जो होगा, हम ले सकते हैं A plus B plus C का होल स्क्वायर, ठीक है। इसका होता है A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, ठीक है। इसमें आपको क्या लेना होगा, L H S, L H S लेंगे A plus B plus C का होल स्क्वायर है ना, इसी को दो बार लिख सकते हैं A plus B plus C और फिर into A plus B plus C, एक एक करके इंटू कर देंगे ना, ए के साथ इन तीनों में A plus B plus C में और फिर बी के साथ एक एक करके प्लस बी लेंगे तो फिर A plus B plus C, फिर एक बार सी लेंगे तो फिर इसके साथ A plus B plus C, समझे। आप देखिए इंटू कर देंगे इस सब में, A square plus A B plus C A A B B square plus B C, देखिए इंटू करते जाना है, समझ रहे ना। यहाँ पे फिर ए सी ए, फिर इसमें करेंगे बी सी और फिर इसमें करेंगे सी स्क्वायर। तो देखिए आप ए स्क्वायर आ गया, बी स्क्वायर भी है यहाँ पे और फिर यहाँ सी स्क्वायर भी है, ठीक। देखिए ए बी यहाँ भी है और ए बी आपका यहाँ भी है, टू ए बी हो जाएगा। बी सी वाला देखिए टू बी सी और सी ए वाला देखिए यहाँ और यहाँ टू सी ए। तो क्लियर हो गया, ये फॉर्मूला आ गया ना आइडेंटिटी। तो देखिए इसी तरह का कुछ और आइडेंटिटी भी है, जैसे ये A plus B plus C का होल स्क्वायर वाला बन रहा है ना, इसी तरह इसमें प्लस माइनस चेंज करके और भी आइडेंटिटी इस पे बन सकती है जो आपको बता दे रहा है, ठीक है। तो इसी बेस पे और भी आइडेंटिटी है, मेन आपको यही याद रखना है। इसमें अभी जो बताएंगे उन सबको जरूरी नहीं याद करना, बस ये आपको याद रहेगा ना तो बाकी सब उसी से बना सकते हैं उसी के अकॉर्डिंग। जैसे मान लीजिए इसमें का अगला देखते हैं आठ नंबर ए प्लस बी और यहाँ ले लेते हैं माइनस सी। देखिए A square plus B square plus, देखिए सी की जगह तो यहाँ माइनस सी दिया है लेकिन स्क्वायर होने के कारण यहाँ प्लस में ही आएगा, ठीक है। A square plus B square plus C square plus two A B, देखिए यहाँ ये प्लस का है, यहाँ भी प्लस का है, तो प्लस टू ए बी, यहाँ देखिए माइनस ले लेंगे क्योंकि बी सी लगाना है तो बी प्लस में है सी माइनस में है, इसलिए टू बी सी माइनस का, क्योंकि ये प्लस का ये माइनस का, तो प्लस माइनस माइनस ले लेंगे, ठीक है। फिर अब सी ए लेना है, सी और ए लेना है तो ये माइनस में है ये प्लस में है, तो यहाँ हो जाएगा माइनस टू सी ए, समझ गए यहाँ से फॉर्मूला। उसी तरह और भी बना सकते हैं, इसका नाइन नंबर ले लेते हैं, A minus B plus C का होल स्क्वायर, तो इसका भी उसी तरह ए स्क्वायर बी स्क्वायर तो प्लस में हो जाएगा क्योंकि स्क्वायर हो रहा है ना यहाँ पे, plus C square minus two A B, क्योंकि बी माइनस में है तो जिसके साथ जाएगा ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, माइनस टू बी सी, देख रहे हैं ना, बी प्लस का माइनस का और सी प्लस का माइनस प्लस माइनस हो जाएगा। चलिए उसी तरह प्लस टू सी ए, क्योंकि सी भी प्लस का है और ए भी प्लस का है, इसलिए टू सी ए, समझ गए। उसी तरह दस नंबर ही बना सकते हैं, माइनस ए प्लस बी और प्लस सी का whole square, A square plus में होगा क्योंकि स्क्वायर हो रहा है, प्लस सी स्क्वायर, ये देखिए ये तीनों स्टेप वही चल रहा है, जैसे इसमें है ना ए स्क्वायर बी स्क्वायर, इसमें भी वही है, इसमें भी वही है, इसमें भी वही है। इसके बाद यहाँ चेंज होगा minus two A B plus two B C, क्योंकि बी और सी प्लस में है, और माइनस टू सी ए। और भी बना सकते हैं इस तरह से, A plus sorry A minus यहाँ ले लेते हैं, A minus B minus C का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा A square plus B square plus C square minus two A B plus हो जाएगा टू बी सी, क्योंकि देखिए माइनस और माइनस प्लस और माइनस टू सी ए, ठीक है। उसी तरह और भी हो सकता है, मैं यहाँ से अब अगला हो जाएगा माइनस ए ले लेते हैं हम की बार, माइनस ए माइनस बी और प्लस सी का होल स्क्वायर, तो हो जाएगा A square plus B square plus C square plus two A B, A और बी दोनों माइनस का है इसलिए माइनस माइनस प्लस हो गया, minus two B C minus two C A. उसी तरह और भी हो सकता है आपका माइनस ए प्लस बी और माइनस सी का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा A square plus B square plus C square minus two A B minus two B C, अब तो आपको समझ में आ गया होगा, प्लस टू सी ए, समझ गए। तो ऐसे आइडेंटिटी आपकी बन सकती है, समझ गए। चलिए यहाँ से क्लियर हो गया। अगर मान लीजिए एक और ले लेते हैं, ऐसे तो इसका ज़रूरत है नहीं, माइनस ए माइनस बी और माइनस सी, तो तीनों पे माइनस होगा, तो A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, ये हो जाएगा। तो इसमें आपको मेन यही याद रखना है, ये याद होगा तो सारा आप आसानी से बना सकते हैं, बस साइन का ही फर्क हो रहा है, ठीक है। और एक दो आइडेंटिटी है जो पहले एक्सरसाइज में हम लोग यूज़ करेंगे, ठीक है, 4.1 में उस, उसको और बता देते हैं आपको। पंद्रह नंबर है आपका A cube plus B cube, तो सॉरी नहीं, इसका अगले एक्सरसाइज में होगा। इसको देखिए ए प्लस बी का होल क्यूब, वो जो था आपका सेकंड 4.2 में चल के वो यूज़ होगा, यहाँ पे इसको देखते हैं, ठीक है। जिस जिस एक्सरसाइज में जो फार्मूला यूज होगा उतना बताते जाएंगे आपको। चलिए इसका फार्मूला होता है A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square, या एक और आप लिख सकते हैं यहाँ से A cube plus B cube, यहाँ से थ्री ए बी कॉमन कर लीजिए, थ्री ए बी कॉमन करिएगा तो ब्रैकेट में आ जाएगा ए प्लस बी। चलिए इसको प्रूव करते हैं, एल एच एस आपको लेना होगा ए प्लस बी का होल क्यूब, यही ना है आपका। इसको एक काम करिए, A plus B, A plus B और ए प्लस बी तीन बार लिख सकते हैं ना, समझ रहे हैं इस बात को। चलिए एक ए प्लस बी को वैसे रखिए, बाकी दोनों को गुना कर लीजिए, या फिर डायरेक्ट फार्मूला भी लिख सकते हैं यहाँ से, आपको पता तो है ही, लेकिन चलिए हम लोग गुना कर लेते हैं। ए लिखते हैं ए प्लस बी, फिर प्लस बी लिखते हैं ए प्लस बी, आइडेंटिटी भी यूज कर सकते थे हम लोग दोनों का स्क्वायर वाले का, ठीक है। ए प्लस बी यहाँ अंदर आ जाएगा आपका A square plus A B plus A B plus B square, clear है। चलिए ए प्लस बी अंदर है आपका A square plus two A B plus B square, यही ना है। चलिए अब इसे इंटू करते हैं, ए के साथ इंटू करेंगे, ए से तीनों में, फिर बी से तीनों में। चलिए इंटू करते हैं ए के साथ, A cube plus two A square B plus A B square, उसी तरह बी से इंटू करिए, ए स्क्वायर बी फिर plus two A B square और प्लस बी क्यूब, ठीक है। चलिए यहाँ से ए क्यूब और वहाँ है लास्ट में बी क्यूब, यहाँ देखिए टू ए स्क्वायर बी और A square B, three A square B हो जाएगा ना। चलिए ए बी स्क्वायर और टू ए बी स्क्वायर तो थ्री ए बी स्क्वायर हो जाएगा ना, तो यही ना आपको लाना था। चलिए और ये वाला सेकंड वाला तो इसमें खाली थ्री ए बी कॉमन कर लीजिएगा इन दोनों में, तो ये हो जाएगा, समझ गए। सोलह नंबर भी माइनस वाला देख लेते हैं इसमें का, ठीक है। ए माइनस बी का होल क्यूब, तो ये होता है A cube minus B cube minus three A square B plus three A B square, या एक और इसका हो सकता है A cube minus B cube minus three A B bracket के अंदर ए माइनस बी। समझिए, इसको भी एल एच एस लेके हम लोग सॉल्व करके देखते हैं। चलिए ए माइनस बी का होल क्यूब है, इसको आप लिख दीजिए ए माइनस बी, और चलिए इसमें आपकी बार आइडेंटिटी ला के बना देते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। ए माइनस बी, अब देखिए आप फॉर्मूला लिख सकते हैं ना इसका, A square minus two A B plus B square, clear है। ए के साथ इन तीनों में गुना करेंगे तो आ जाएगा A cube minus two A square B minus, sorry plus है ना, प्लस ए बी स्क्वायर। उसी तरह इसे माइनस बी में गुना करेंगे तो माइनस का ए स्क्वायर बी, यहाँ माइनस में है तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा टू ए बी स्क्वायर। यहाँ देखिए ये माइनस में है और ये प्लस में है तो plus minus minus B cube, clear है।
ए क्यूब माइनस का बी क्यूब ये वाला, ठीक। अब देखिए minus two a square b minus a square b minus three a square b हो जाएगा। और देखिए a b square a b two a b square three a b square हो जाएगा ना। चलिए ये हो गया, तो ये आ गया कि नहीं, प्रूफ हो गया। और ये नीचे वाला लाने के लिए बस तो आपको कॉमन कर देना है, या a cube minus b cube minus three a b common कर लेंगे तो बच जाएगा ए माइनस बी, समझ गए। चलिए तो अभी जितना आपको आइडेंटिटी बताया है इन्हीं आइडेंटिटी का यूज़ करके हम लोग को 4.1 एक्सरसाइज बनाना है। आप 4.2 में चलेंगे तो उसके हिसाब से उसका फॉर्मूला आपको बता देंगे, ठीक है। चलिए 4.1 का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है उपयुक्त सर्वसंख्या, मतलब जो जरूरी है इसमें सर्वसंख्या वो लगा उपयोग करके निम्नलिखित का गुणनखंड ज्ञात करें। देखिए पहला ही क्वेश्चन जो है दिया है x प्लस थ्री और इंटू में x प्लस थ्री। तो यहाँ एक दो बात आती है, आप इसको या तो होल स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है, और यहाँ फॉर्मूला लगा दीजिए फिर a square plus two into a into b plus b square, यानी x square plus six x plus nine, इस पे लगा दीजिए। या ये इस पे पता है ना कौन सा फॉर्मूला लगाए हैं, यहाँ लगाए हैं आप a प्लस बी का whole square, a square plus two a b plus b square. एक और तरीका है इसको बनाने का, उससे भी बता देते हैं। दूसरा आप इसमें लगा सकते हैं यहाँ से x प्लस ए और इंटू एक्स प्लस बी वाला फॉर्मूला। तो इसका आपको फॉर्मूला बता दूँ है, इसका आइडेंटिटी क्या होता है याद है आपको, है इसका identity x square plus a plus b into x और प्लस में ए बी, यही ना था। तो यहाँ से इसका फॉर्मूला आपका हो जाएगा x square plus three plus three into x plus three into three, समझ रहे हैं ना। आ जाएगा x square plus six x plus nine, clear हो गया। उसी तरह इसका सेकंड भी है, सेकंड नंबर ये वाला, तो इसको भी उसी तरह लगा सकते हैं। यहाँ पे आप x plus a into x plus b वाला ही फॉर्मूला लगा दीजिए, तो इसका होता है ना आपको x square plus a plus b into x और प्लस में ए बी, ठीक है। तो इसी को लगा के हम बना देते हैं दूसरा भी, ठीक है। दूसरा नंबर में आपको x माइनस थ्री और इंटू एक्स प्लस फाइव दिया है, तो यहाँ से हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस ए और प्लस बी, तो माइनस थ्री है और प्लस फाइव है इंटू एक्स और plus a into b minus three into five, समझ रहे हैं ना। एक्स स्क्वायर यहाँ से घटेगा तो टू एक्स हो जाएगा और यहाँ माइनस का पंद्रह, समझ गए। आप डायरेक्ट इंटू भी कर सकते थे, लेकिन यहाँ कह रहा है सर्वसमिका का प्रयोग करना है। इसके थर्ड में भी उसी तरह आप ये थर्ड वाला भी इसी तरह बना सकते हैं जो अभी फॉर्मूला लिखे इसी पे। यहाँ है five x plus two five x minus three, तो यहाँ फॉर्मूला में है एक्स स्क्वायर यानी फाइव एक्स का square plus a plus b इंटू एक्स, तो ए प्लस बी, ए का मान कितना है यहाँ पे? टू है और बी का मान माइनस थ्री इंटू एक्स, तो एक्स का क्या है यहाँ? फाइव एक्स है और प्लस में है ए इंटू बी, तो ए इंटू बी यानी कितना? टू इंटू माइनस का थ्री, समझ रहे हैं ना। चलिए यहाँ इंटू करिएगा पाँच का स्क्वायर पच्चीस एक्स स्क्वायर, यहाँ घटेगा तो माइनस का वन, तो माइनस का फाइव एक्स आ जाएगा और माइनस का छः आ जाएगा, समझ गए। यहाँ तक इसका चार नंबर भी है, इसी पे बनेगा। चार नंबर को देखिए, ठीक है, इसका चार नंबर, चलिए तो चार नंबर में है आपका वाई स्क्वायर माइनस पाँच बट्टा दो और इंटू में है फिर आपका वाई स्क्वायर प्लस सात बट्टा दो, क्लियर है। चलिए इसमें लिखे क्या आपको करना है, एक्स स्क्वायर, यानी कि यहाँ जो एक्स है ना, एक्स की जगह है वाई स्क्वायर, तो वाई स्क्वायर का स्क्वायर हो जाएगा, है ना, प्लस ए प्लस बी, तो ए की जगह यहाँ माइनस फाइव बाई टू और यहाँ बी की जगह है seven by two into x, तो एक्स की जगह यहाँ क्या है वाई स्क्वायर ना है, ठीक है, और प्लस ए इंटू बी यानी माइनस पाँच बट्टा दो और फिर इंटू में सात बट्टा दो, ठीक है ना, फॉर्मूला पर रख दिए। तो देखिए वाई का पावर हो जाएगा फोर, और देखिए यहाँ से घट जाएगा दो बट्टा दो आ जाएगा ना, एलसीएम लेके बनाइएगा तो ये दो बट्टा दो हो जाएगा, two by two y square, ठीक है, और माइनस का पाँच सत्ते पैंतीस और बट्टा चार, तो कट जाएगा, बच गया वाई का पावर फोर प्लस का वाई स्क्वायर और माइनस का पैंतीस बट्टा चार, क्लियर है। पाँच भी उसी पे बना लीजिएगा आप लोग। छः नंबर से देखिए, छः नंबर से अगला आइडेंटिटी आ जाता है, इसमें आप यूज़ करिएगा a square minus b square वाला था ना, एक बार ए प्लस बी और इंटू में फिर एक बार ए माइनस बी, तो वही चीज़ दिख रहा है, एक बार प्लस में एक बार माइनस में, सेम टर्म है अंदर। तो छः नंबर देखिए इसका किस तरह से बनाइएगा, तो है फाइव प्लस टू एक्स और फाइव माइनस टू एक्स, तो इसका हो जाएगा a square minus b square, इस आइडेंटिटी पे रख दिए। चलिए पाँच का स्क्वायर पच्चीस और यहाँ दो का स्क्वायर चार एक्स स्क्वायर, समझ गया। उसी तरह ये भी है आपका सात नंबर भी, बस वही है वाई माइनस एक्स बटा टेन और फिर यहाँ भी वही है वाई प्लस एक्स बटा टेन, दोनों जगह एक जैसा दिख रहा है। तो यहाँ a square minus b square वाला फॉर्मूला आप लगा सकते हैं, तो यहाँ हो जाएगा y square minus x square बटा सौ, क्लियर है। इसका भी इसी तरह बना लीजिएगा आठ नंबर। क्वेश्चन नंबर दो में कह रहा है सीधे गुना किए बिना निम्नलिखित गुणनफल का मान ज्ञात करना है। इसका मान ज्ञात करना है निम्नलिखित गुणनफलों का। पहला दिया है 105 गुना 106, ठीक है। करना क्या है तो आपको 100 प्लस पाँच लिख सकते हैं और इसको 100 प्लस छः लिख सकते हैं ना, और यहाँ पे आइडेंटिटी लगा दीजिए, आइडेंटिटी भी लगा सकते हैं और डायरेक्ट भी बना सकते हैं, ठीक है। दोनों से आपको समझा देते हैं। आइडेंटिटी जो आपको बताए हैं अभी अभी जो यूज़ किए थे लोग, ए ए प्लस ए और एक्स प्लस बी वाला, x square plus a plus b into x और प्लस में ए बी, यही ना अभी आपको बताए थे। चलिए थोड़ा इसको सही से लिख देते हैं, ठीक है। तो इसका यूज कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। चलिए तो ये हो जाएगा सौ का square plus a plus b यानी फाइव प्लस सिक्स, ए के जगह पे है फाइव और बी के जगह है सिक्स और एक्स के जगह है सौ, प्लस ए इंटू बी। चलिए सौ का स्क्वायर तो यानी चार जीरो लग जाएगा एक पे, ये छः और पाँच कितना होता है ग्यारह होता है, ग्यारह सौ हो जाएगा और पाँच छः तीस हो जाएगा। इसको जोड़ दीजिए तो जोड़िएगा तो zero three one one one, समझ गए, यहाँ से ये आ गया। उसी तरह बाकी भी इसको कर सकते हैं। इसका सेकंड नंबर जो है, सेकंड नंबर एक सौ तीन गुना अंठानवे है, तो इसको आप क्या करिए सौ प्लस तीन कर लीजिए और इंटू में है आपका सौ माइनस टू, ठीक है, ये बना सकते हैं ना आप इसी आइडेंटिटी का प्रयोग करके। उसी तरह इसका तीसरा जो है संतानवे गुना अंठानवे है, इसको भी ऐसे कर लीजिए सौ माइनस तीन और फिर सौ प्लस सौ माइनस दो, समझ गए ना। तो इसमें भी उसी तरह आइडेंटिटी लगा दीजिएगा, सौ का स्क्वायर, ठीक है, प्लस ए प्लस बी, तो ए के जगह माइनस तीन और बी के जगह माइनस दो और इंटू में है एक्स यानी सौ और फिर माइन प्लस हो जाएगा ए इंटू बी यानी minus three into minus two. चलिए यहाँ से हो जाएगा चार को जीरो लग जाएगा ना इस पर, और ये माइनस का हो जाएगा पाँच, पाँच सौ हो जाएगा माइनस का, और ये माइनस माइनस प्लस, प्लस का कितना हो जाएगा तीन दूना छः। चलिए अब देखिए पाँच सौ में से इसको, इस पाँच सौ माइनस का है तो इसमें से इसको घटा देते हैं तो आ जाएगा चार सौ चौरानवे, चार सौ चौरानवे आएगा ना इसमें से माइनस का, तो माइनस चार सौ चौरानवे इसमें से घटा देंगे, किसमें से, दस हज़ार में से, तो आपका आ जाएगा पंचानवे सौ छः, नाइन फाइव जीरो सिक्स, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, निम्नलिखित को प्रसारित रूप में लिखना है, यानी गुना जैसे आपको बताया था ना फॉर्मूला लगा के आइडेंटिटी, उसी तरह बनाना है। Three a plus four b plus five c का होल स्क्वायर, आपको लिखवाया है a plus b plus c का होल स्क्वायर, इसी पे ना है ये, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c और प्लस टू सी ए, ठीक है, क्लियर है। अब इसी में आपको खाली रख देना है, तो रखना है तो किस तरह से रखिएगा, यहाँ पे आपका दिया है क्वेश्चन में three a plus four b plus five c का होल स्क्वायर, तो ए स्क्वायर यानी थ्री ए का स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी फोर बी का स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर यानी फाइव सी का square plus two into a के जगह पे लिखिएगा थ्री ए, बी के जगह लिखिएगा four B plus two B C, तो बी की जगह फोर बी और सी की जगह फाइव सी, फॉर्मूला में रखते जा रहे हैं, प्लस टू सी है तो प्लस टू सी के जगह पे आएगा फाइव सी और ए के जगह पे आएगा थ्री ए। ये आपका आइडेंटिटी है ना, ये इसी पे रख दिए। चलिए यहाँ हो जाएगा तीन का स्क्वायर नाइन ए स्क्वायर, सोलह बी स्क्वायर, पच्चीस सी स्क्वायर, समझ रहे हैं ना। ये देखिए स्क्वायर तो कर रहे हैं ना, तीन का स्क्वायर नौ, एक पे तो स्क्वायर रहेगा ना, तो यहाँ भी यहाँ भी प्लस यहाँ देखिए चार तीन बारह, बारह दूना चौबीस ए बी प्लस यहाँ देखिए पाँचों का बीस, बीस दूना चालीस बी सी, चलिए यहाँ देखिए पाँच दिया पंद्रह और पंद्रह दूना तीस सी ए, समझ गया। यहाँ से ये हो गया सॉल्व। चलिए इसमें से एक दो और देख लेते हैं, इसमें का सेकंड भी देख लेते हैं, सेकंड और फाइव नंबर। सेकंड नंबर देखिए माइनस वाला है, four A minus two B minus three C. तो आपको तो बहुत सारा इस तरह का माइनस वाला आइडेंटिटी बताए थे, लेकिन आप प्लस वाले से भी काम चला सकते हैं और उस सेकंड वाले माइनस वाले का भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए फॉर्मूला तो आपको बहुत सारा लिखा दे चुके हैं, A square plus B square, direct इसी से लेके चल देते हैं हम लोग, इसका ही डायरेक्ट फॉर्मूला लगा देते हैं, आपको लिखवाए तो थे ही ना, A minus B minus C का होल स्क्वायर आपको लिखवाया है, A square plus B square plus C square minus two A B plus two B C और माइनस का टू सी ए, यही लगा देते हैं डायरेक्ट, प्लस सी स्क्वायर, ठीक है, minus two A B plus two B C minus two C और ए, ठीक है, यहाँ से चलिए तो चार का स्क्वायर सोलह ए स्क्वायर, यहाँ दो का स्क्वायर चार B square, nine C square minus चार दूना आठ दूना सोलह ए बी प्लस तीन दूना छः, छः दूना बारह बी सी और माइनस का चार तीन बारह, बारह दूना चौबीस सी है, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। और डायरेक्ट फॉर्मूला पहले प्लस वाले पे भी बना सकते हैं इसको, ठीक है। तो प्लस वाले पे भी दिखा देते हैं कैसे बनेगा। चलिए तो देखिए प्लस वाले में था ना A plus B plus C का whole square, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C और प्लस टू सी। चलिए इस पे रख के देखते हैं इसको, आंसर वही आएगा आपको, कोई दिक्कत नहीं होगा। एक्चुअल आपको प्लस वाले लगाना आ जाएगा ना, तो फ़ायदा ये होगा कि आपको एक ही आइडेंटिटी याद करनी पड़ेगी, ठीक है। वैसे तो बाकी तो उसी पे आप रख के बना सकते हैं, आपको तो सिखा चुके हैं। चलिए यहाँ हो जाएगा A square plus B square, तो बी की जगह माइनस टू बी है और सी की जगह माइनस थ्री सी है, ठीक, प्लस टू इंटू ए के जगह फोर ए और बी के जगह क्या है माइनस टू बी, ठीक। उसी तरह plus two plus two B की जगह पे है माइनस का टू बी और सी की जगह पे है माइनस का three C, plus two C की जगह यहाँ पे है माइनस का थ्री सी और ए के जगह पे है फोर ए, समझ गए। चलिए चार का स्क्वायर सोलह ए स्क्वायर यहाँ हो जाएगा, दो का स्क्वायर स्क्वायर है तो प्लस में हो जाएगा, चार B square plus nine C square, यहाँ इंटू करिए, चार चौक चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, माइनस का सोलह ए बी, यहाँ देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना, तो माइनस माइनस प्लस तीन दूना छः, छः दूना बारह बी सी, यहाँ माइनस प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो दो तीन छः या छः चौका चौबीस सी ए, समझ गया। चलिए एक बटा वाला देख लेते हैं, बटा वाले में भी उसी तरह प्लस वाला ही लगा देते हैं, ठीक है। चलिए ए बट्टा तीन माइनस बी बट्टा दो और प्लस टू का होल स्क्वायर, यहाँ देखिए ए स्क्वायर यानी टू बाई थ्री का square plus B square minus B by two का स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर, ठीक है, plus two into A into B, समझ रहे ना, ये ए है, ये बी है और ये सी है, plus two into B into C यानी कि माइनस का B by two into two plus two into C into A, समझ गए यहाँ से। चलिए अब स्क्वायर करते हैं, यहाँ पे स्क्वायर करिएगा तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर बट्टा में ए स्क्वायर बट्टा में हो जाएगा नाइन, यहाँ हो जाएगा बी स्क्वायर बट्टा में चार, फिर यहाँ दो का स्क्वायर चार हो जाएगा ना, दो का स्क्वायर चार, यहाँ देखिए दो से दो काट दीजिए, माइनस का ए बी बट्टा थ्री, ठीक है, यहाँ भी प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, यहाँ टू से टू काट दीजिए, माइनस का टू बी, यहाँ देखिए प्लस का फोर ए, दो दूना चार हो जाएगा, फोर ए बट्टा तीन, क्लियर हो गया। चलिए तो इसी के साथ इस वीडियो को एंड कर देते हैं। प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें। और अदर वीडियो के लिंक या किसी चैप्टर के लिंक चाहिए हो तो आप हमारे WhatsApp number seven three zero one double seven double eight double nine पे व्हाट्सअप करके उसका लिंक प्राप्त कर सकते हैं। अपना सब्जेक्ट बता दें कि किस सब्जेक्ट का आपको लिंक की ज़रूरत है और वीडियो जो भी हो आप जो भी देखें उसको ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में अपने शेयर करें, कमेंट बॉक्स में लिखें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि आपको जितने भी वीडियो के नए अपडेट होंगे समय समय पे मिलते रहें।